हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि tally के बिल में आप लोग अपनी अपनी कंपनी का लोगो कैसे दिखा सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको कंपनी बना लेनी होगी, फिर आपको कीबोर्ड से F11 वाली बटन को प्रेस करना होगा, अकाउंटिंग फीचर पे आपको क्लिक करना होगा, फिर आपको यहाँ पे देखिए लिख कर आ रहा है enable company logo, इसे आपको येस कर देना होगा। येस करने के बाद आपसे लोकेशन पूछेगा आपके लोगो की, जहाँ पे भी आपका लोगो सेव है, और आपका जो फॉर्मेट होना चाहिए लोगो का वो BMP या JPG format में आपका लोगो होना चाहिए। और जो लोगो का रिकमेंडेड साइज़ दिया गया है इसमें 96 पिक्सल की विड्थ होनी चाहिए लोगो की और 80 पिक्सल की हाइट होनी चाहिए। तो इसके लिए सबसे पहले हम आपको रिसाइज करना सिखा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको पेंट ओपन कर लेना होगा। पेंट ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे रिसाइज ऑप्शन आ रहा है। अब आपका जो लोगो का जो साइज़ दिया है वो पिक्सल में दिया है, तो आपको परसेंटेज से अनटिक करके पिक्सल पे टिक करना होगा। और यहाँ पे लिखा है मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो, इसे आपको अनटिक कर देना होगा। अब जो हॉरिजॉन्टल में जो साइज़ है आपको देना होगा 96 और जो वर्टिकल में साइज़ है आपको देना होगा 80। अब आपको यहाँ से ओके कर देना होगा। अब देखिए आपको जो पेज साइज है वो उसी साइज में आ चुका है। अगर आपके पास पहले से ही कोई लोगो बना हुआ है तो आप सीधे पेस्ट पे जाके पेस्ट फ्रॉम कर सकते हैं। अब इसके बाद आपको अपने जो भी कंपनी का लोगो उसे सेलेक्ट करके ओपन कर सकते हैं, जैसे मेरा ऑलरेडी पहले से बना हुआ है। तो अब हम आपको सीधे लोकेशन कॉपी पेस्ट करना सिखाएंगे। अब जो हमारा लोगो बना हुआ है हम इस पर डबल क्लिक करेंगे अपने फोल्डर पे। अब इसे हम कॉपी करेंगे। लोकेशन को कॉपी करने के लिए आपको सबसे पहले कीबोर्ड से अल्ट बटन के साथ डी वाली बटन को प्रेस करना है। फिर आपको कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी वाली बटन को प्रेस कर देना है। अब वापस आपको tally पे आ जाना है। यहाँ पे आपको लोकेशन को पेस्ट करने के लिए अल्ट बटन के साथ कंट्रोल वाली बटन और फिर वी वाली बटन आपको एक साथ प्रेस करनी है। अब देखिए यहाँ पे जो लोकेशन थी लोगों की वो पूरी पेस्ट हो चुकी है। अब आपको इसके बाद स्लैश लगाना है, फिर आपको अपने लोगो का नाम देना है। जैसे हमारे जो लोगो का जो नाम था वो लोगो नाम से ही है, तो हम यहाँ पे अब लिखेंगे लोगो। अब डॉट लगाना होगा। अब आपको अपना फॉर्मेट बताना पड़ेगा। हमारा जो लोगो था वो जेपीजी फॉर्मेट था, तो हमने यहाँ पे जेपीजी लिखकर एंटर कर दिया है। एंटर करते हुए स्क्रीन को सेव करा लिया है। बाहर आ जाते हैं गेटवे ऑफ tally पे। इसके बाद हम यहाँ पे एक सेल की एंट्री पास कर लेते हैं। सेल की एंट्री करने के लिए हम अकाउंटिंग वाउचर पे आएंगे, कीबोर्ड से F8 वाली बटन प्रेस करेंगे। अब मान के चलते हैं हम कैश में ही सेल कर रहे हैं। अब यहाँ से सेल लेजर में सेल अकाउंट आइटम ले लेते हैं कोई भी 20 क्वांटिटी में, रेट मैंने यहाँ पे 250 डाल दिया। अब मुझे इसका बिल प्रिंट आउट करना है, तो मैं कीबोर्ड से अल्ट के साथ पी वाली बटन प्रेस करूँगा, एंटर करूँगा, इसको जूम कराता हूँ। अब देखिए हमारा यहाँ पे कंपनी का लोगो ऑलरेडी बना हुआ आ रहा है। तो इस तरह दोस्तों आप लोग अपने tally के बिल में Company Logo लगा सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.